अक्सर लोग अपने घर का निर्मार वास्तु शास्त्र के अनुसार कराते हैं, साथ ही घर से जुड़ी सभी चीजों का रखरकाफ भी वास्तु के अनुसार करते हैं, वास्तु शास्त्र में घर में कुछ चीजों को रखना बेहद शुब माना जाता है, तो कुछ चीजों को अशुब भी माना गया है। आमतौर पर कुछ लोग ऐसी वस्तु की खरेदारी कर लेते हैं, जनको घर में रखना अशुब हो सकता है। इन बातों की जानकारी ना होने के कारण इस प्रकार की गलती हो जाती है। वहीं कुछ लोगों को उल्लो को लेकर मन में भै बना रहता है कि उल्लो की मुर्ति या तस्वीर घर में रखना शुब होता है या अशुब ये सवाल सभी के मन में बना रहता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि हिंदू धर्म में उल्लो को शुब माना गया है यहां मालक्ष्मी की सवारी है कहा जाता है कि उल्लू की फोटो या मूर्ती को घर में रखना वहद ही शुग होता है इससे मालक्षमी प्रसन्न होती है साथ ही उनकी कृपा बनी रहती है हाला कि यह तब ही संभव है जब इसे वास्तु शास्त के नियमा अनुसार घर में रखा गया हो अब घर में उल्लू रखने के क्या नियम है ये भी आपको जानना बहुत जरूरी है वास्तु शास्त के अनुसार घर में उल्लू की फोटो या मूर्ती रखनी के लिए पूजा घर या स्टडी रूम उचितत स्थान बताया गया है यहाँ पर उल्लू की तस्वीर लगाने से घर में सकारात्मक्ता का अनुभव होता है साथी घर से बुरी नजर का साया दूर रहेगा उल्लू की तस्वीर लगाने से घर में खुशहाली वह सुखसम्रिद ही आती है आप चाहें तो उल्लू को ऐसी जगह भी रख सकते हैं जहां से उल्लू की नजर घर के कोने कोने पर पर सके अगर उल्लू की नजर दरवाजी की और हो तो यह और शुब हो जाता है आफिस में उल्लू रखने के कुछ नियम है उल्लू को आफिस में रखना शुब माना जाता है वास्तो शास्त के अनुसार आफिस में उल्लू की मूर्ती रखने से मालक्ष्मी की कृपा बनी रहती है साथ ही इससे कार्यशेत्र में पॉजिटिव एनरजी का संचार होता है वास्तो के अनसार ओफिस में उल्लू को व्यवसाई से जुड़ी चीजों के पास रखें आप चाहें तो उल्लू की फोटो या मुर्ति को अपने काउंटर के पास रख सकते हैं इस बात का ध्यान रखेंगे कि अफिस में उल्लू को हमेशा आपने दाहीने और ही रखें ऐसा करने से आपके कार्यशेत्र में आने वाली सब ही वाधाएं दूर हो जाएंगी साथ ही आर्थिक विकास भी होगा वीडियोडेक्स जीवांजली.ड़ कॉम अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल जीवांजली को सब्सक्राइब करें